आज हम बनाएंगे तीखी और चटपटी हरी मिर्च की भुजिया जिसके लिए हमने हाँ पर मोटी साइज की मिर्ची ली है और हमने लिया है यहाँ पर दस से पंदर कलिया लेसन की चाहिए हमें एक चमच के लगभग आमचूर पाउडर आधी चमच से भी कम मेथी दाना आधी चमच अजवाईन आधी चमच कलोजी एक चमच हमने लिया है यहाँ पर सौफ एक चमच साबुद्धनिया और चाहिए हमें स्वात के नुसार नमग सबसे पहले हम इन मसालों को हलका सा रोष्ट कर लेंगे इसके लिए हम रखेंगे गैस पे पैन और इसमें हम बारी बारी से इन मसालों को डाल देंगे मसालों को हम medium flame पर चलाते हुए हलका सा लाल होने तक भून लेंगे जब मसाले हलके लाल हो जाएं तब हम गैस का flame आप खरेंगे और सबसे last में हम इसमें डालेंगे अजवाइन हम इसे भी चलाते हुए हलका सा भूनेंगे और भूनने के बाद हम इन मसालों को पीस लेंगे हमने यहाँ पर मसाले पीस कर ले लिये हैं अब हम काट लेंगे हरी मिर्च और लहसन को मिर्च को हमने इस तरीकी के पीसेस में काटा है और लहसन को भी हमने चार-चार डुकडों में काट कर ले लिया है तो चलिए इसे बना लेते हैं हम फिर से पैन में डालेंगे 2-3 चम्मज सरसो का तेल अब हम इसमें कटी हुई मिर्च और लैसन को डाल देंगे हम मिर्च और लैसन को मीडियम फ्रेम पर चलाते हुए हलका साप्ठ होने तक भून लेंगे जब यह हलके साप्ठ हो जाएं तब हम इसमें डालेंगे हमने जो मसाले भून कर पीसे थे उन्हें डालेंगे हम इसमें आमचूर का पाउडर और नमक हम इन मसालों को मिर्च और लैसन के साथ अच्छी तरीके से चलाते हुए मिला लेंगे और लो फ्लेम पर हम इन्हें हलका सा भून लेंगे थोड़ी देर बाद हम गर्स का फ्लेम आप करेंगे और इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे तीखी और चटपटी हरी मिर्च की यह भूजिया बनकर तयार है जो खाने में बहुत ही स्वादिश लगती है आप इसे रोटी के साथ खाएं या फिर दाल चावल के साथ खाएं इसका स्वाद खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है आप लोगों को मेरी यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताईएगा जरूर अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें